hello friends, Radhe Radhe, कैसे हैं आप सब? आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ share karne wali hun pitru paksh 2022 में कब शुरू है, कब समाप्त हैं, किन किन चीज़ों का हमें पालन करना चाहिए इस महीने में और क्या चीज़ों का खास ध्यान रखना चाहिए और क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, शास्त्रों के अनुसार pitrupaksha के दौरान पितरों की पूजा, पिंडदान का विशेष महत्व बताया गया है। और फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग pitrupaksha को श्राद्ध भी बोलते हैं, जैसे कि हम श्राद्ध बोलते हैं। और इस मतलब इस महीने में जो है पितरों के नाम से दान, तर्पण तथा श्राद्ध कर्म किए जाते हैं। माना जाता है कि जो भी pitrupaksha में दान पुण्य के कार्य करता है उन्हें पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो फ्रेंड्स, कुछ नियमों के पालन भी होते हैं इन दिनों में, तो हमें खास ध्यान रखना चाहिए उन नियमों के पालन का। पितरों के साथ साथ देव आशीर्वाद भी मिलता है। अगर हम नियमों का पालन करके हर चीज़ करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, तो हमें इनके साथ साथ देवी देवताओं का भी आशीर्वाद मिलता है अपने पितरों के साथ साथ। तो फ्रेंड्स, चलिए जानते हैं, हम देखते हैं कब है श्राद्ध, कब चालू हैं और कब समाप्त होते हैं। और जिन्हों को नहीं पता कि श्राद्ध कब डालना चाहिए अपने पितरों का, तो उनके लिए भी हम बताएंगे कि वो कब डाल सकते हैं श्राद्ध और अच्छे से विधि पूर्वक और अपने पूरे अच्छे तरीके से आप पूजा कर सकते हैं। जिनको नहीं पता कि श्राद्ध वो कब डालें अपने पितरों का। तो फ्रेंड्स, साल 2022 में pitrupaksha शुरू हो रहे हैं 10 सितंबर शनिवार से शुरू हो रहे हैं और जो समाप्त होने का समय है वो है 25 सितंबर रविवार के दिन। तो फ्रेंड्स, मावस वाले दिन जो है पितृ विसर्जन हो जाता है, मतलब पितृ हमारे विदा हो जाते हैं मावस वाले दिन। तो 10 तारीख 10 सितंबर शनिवार को शुरू हो रहे हैं pitrupaksha और 25 सितंबर रविवार को समाप्त हो रहे हैं मावस वाले दिन। तो बहुत सारे लोगों का ये सवाल होता है कि हमें नहीं पता कि हमारी पितरों की तिथि कब की है, कब डालना है। तो वो जो है लास्ट का जो मावस वाले दिन होता है, जो पितृ हमारे विदा होते हैं, उस दिन हम जो है जो भी हमारे भूले बिछड़े होते हैं, हमें नहीं पता होता, उस दिन आराम से हम विधि पूर्वक पूजा कर सकते हैं, खुद भी कर सकते हैं और किसी पंडित जी को बुला के भी करवा सकते हैं, नियम नियमों का पालन करते हुए। जो भी आप जैसे भी आपके घर में किया जाता है पूजा पाठ वगैरह, वैसे ही कीजिए। आप अपने तरीके से, नया तरीके से बिल्कुल मत कीजिए, जैसे आपके शुरू से घर में चलती आई है, शुरू से आप जैसे करते हैं वैसे ही करिए पूजा अपने मावस वाले दिन। जिनको नहीं पता तो जिस दिन विदा होते हैं, विसर्जन होता है, उसी दिन आप सुबह पूजा कर सकते हैं मावस वाले दिन अपने पितरों की, जिनको नहीं पता। तो फ्रेंड फ्रेंड्स, मान्यता है कि pitrupaksha के दौरान पितृ धरती पर आते हैं। इस दौरान यदि उनका श्राद्ध तर्पण पूरे विधि विधान से किया जाए तो उनकी आत्मा को शांति मिलती है और वह अपना आशीर्वाद देकर वापस चले जाते हैं। और पितरों की ये जो पूजा जो है 16 दिन चलती है, पूर्णिमासी से शुरू होती है और मावस तक चलती है। पूरे 16 दिन ये पूजा की जाती है पितरों की। और ये 16 दिन जो है पितरों के लिए ही विशेष रूप से बनाए गए हैं, पितरों की ही पूजा की जाती है। इसमें पितरों का ही बहुत ज़्यादा महत्व होता है पूजा पाठ का। और इसमें दान पुण्य श्राद्ध कर्म बहुत सब कुछ किया जाता है। ये बहुत ही इन दिनों में ये सब करना, दान पुण्य करना बहुत ही शुभ माना जाता है।
और फ्रेंड्स, ये भी कहा जाता है कि pitrupaksh के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए हमें, जैसे कि कुछ भी कार्य अगर कम करने की सोच रहे हैं हम, कुछ काम, नया काम चालू करने की सोच रहे हैं, तो इन दिनों में हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जो दिन होते हैं सोलह दिन, ये पितरों के लिए ही बनाए गए हैं, पितरों की पूजा के लिए ही होते हैं ये दिन। तो इन दिनों में हमें कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। श्राद्ध पक्ष के दौरान हमें मसूर दाल, धतूरा, अलसी, कुथली, इन दालों का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इनका जो है प्रयोग करना बहुत ही ज़्यादा वर्जित माना गया है, बताया गया है, इनका हमें प्रयोग नहीं करना चाहिए। इस दौरान हमें मांस, मच्छी, मदिरा वगैरह नहीं लेना चाहिए। बहुत सारे लोग जो है खाते हैं इन सब चीज़ों को, मांसाहारी होते हैं, तो उनको ये सब चीज़ें इन दिनों में नहीं लेनी चाहिए जो श्राद्ध डालते हैं। और इसमें वैसे तो लहसुन प्याज वगैरह भी नहीं खाना चाहिए, बहुत सारे लोग नहीं खाते हैं लहसुन प्याज वगैरह इन दिनों में पूरे सोलह दिन। और बहुत सारे लोग जो है खा लेते हैं, खाली उसी दिन का जिस दिन का श्राद्ध डालते हैं उसी दिन नहीं खाते, बाकी पूरे सोलह दिन खाते हैं। लेकिन हम लोग जो है हमारा अपने अपने घर का नियम होता है, जैसे अपने घर में शुरू से चलता आ रहा है वैसे ही करना चाहिए। हमारे घर में जो है हम पूरे सोलह दिन तक लहसुन प्याज वगैरह नहीं छूते हैं, बिल्कुल नहीं खाते हैं हम। जब तक हमारे श्राद्ध चलते हैं सोलह दिन तक, तब तक हम नहीं खाते हैं ये सब चीज़ें। तो फ्रेंड्स फ्रेंड्स इन दिनों में हमें सोलह दिनों में जो है हमें सुबह सुबह नहाते वक्त अपने पितरों को जल भी पिलाना चाहिए हाथों से। जब हम नहा रहे होते हैं तो जिस नल से नहाते हैं उसी नल में से हाथों में हथेली में पानी लेके हमें तीन बार जो है अपने पितरों को पानी भी पिलाना चाहिए। इस दौरान हमारे जो पितृ होते हैं उनको पानी भी मिल जाता है, लेकिन पानी हमें इस तरीके से देना है जैसे हम सूरज को जल देते हैं, हाथ से देना है, हथेलियों से, दोनों से। और फ्रेंड्स, ये काम जो है पानी देने वाला जो मैंने बताया है, ये घर के महिला को नहीं करना है, पुरुष को ही करना है। ये महिला नहीं कर सकती। जो भी हमारे घर के पुरुष जो हैं श्राद्ध डालते हैं उन्हीं के हाथों से ये काम करवाइए। पूरे सोलह दिन तक नहाते वक्त ये काम किया जाता है। बाकी अपनी, अपने घर के नियम हैं, अपने घर के नियम के अनुसार ही चलिए, उस हिसाब से पूजा पाठ करिए आप। कोई नया तरीका या नया नियम चालू करने की आपको वीडियो देख के ज़रूरत नहीं है, और जो करते हैं इस तरीके से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मान्यता है कि इस दौरान जो है पितृ किसी भी रूप में आकर भोग ग्रहण करते हैं। ऐसे में घर पर आए किसी भी जीव व्यक्ति और किसी भी जानवर को हमें मारना नहीं चाहिए, धुतकारना नहीं चाहिए। सबको हमें कुछ ना कुछ दे के या फिर खाना वगैरह हम पानी पिला के, चाय पिला के भेज सकते हैं। अगर कोई भिखारी आया तो उसको कुछ भी खिला पिला के भेजिए। कोई घर में कुत्ता आया है तो कुत्ते को रोटी दे बिना, पानी पिलाए बिना बिल्कुल मत जाने दीजिए। मतलब मारना नहीं है, पशु पक्षी को पानी डालिए इन दिनों में। तो फ्रेंड, वैसे तो देखिए फ्रेंड, जो हमारे घर के बड़े होते हैं हमें उनकी सेवा जीते जी ही करनी चाहिए। उनके, उनको खिलाना पिलाना हमें, हम जब जिंदा हैं तब भी हम, हमें करना चाहिए। मरने के बाद करने से कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि हम जीते जी उनको पूछ नहीं रहे हैं और मरने के बाद फिर उनको पूछे तो कोई फ़ायदा नहीं है उसका। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड जो हमारे घर के बड़े होते हैं उनकी जीते जी सेवा करिए, जिनके हैं वो सेवा करिए जीते जी, और जिनके नहीं हैं वो अपने इस तरीके से बाद में अपने बस मन को शांति देने वाली बात होती है। बाकी कोई नहीं आता खाने, कोई पीने नहीं आता।
तो फ्रेंड्स, आज की जानकारी आपको हमारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए राधे राधे।